नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान का टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके 45 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलते हैं, यहाँ पर हमारी आवाज़ आ रही होगी, सभी को आवाज़ आ रही है। चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। आपका पहला प्रश्न यहाँ पर जो कि 70 नंबर से स्टार्ट है कि बांसखेड़ा किस जनपद में अवस्थित है? बांसखेड़ा किस जनपद में अवस्थित है? यहाँ पर आपको जवाब देना है। फटाफट आंसर दीजिए भाई, फटाफट यहाँ पर टेस्ट को कंप्लीट करते हैं। चलिए 70 का यहाँ पर जवाब बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। बांसखेड़ा आपके शाहजहाँपुर में है, ठीक है, कहाँ पर है? शाहजहाँपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, बौद्ध विहार जेतवन कहाँ स्थित है? बौद्ध विहार जेतवन कहाँ अवस्थित है? 71 का जवाब दीजिए। चलिए 71 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट ए हो जाएगा, श्रावस्ती हो जाएगा, ठीक है, श्रावस्ती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रंगनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? रंगनाथ जी का मंदिर कहाँ है? 72 का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर 72 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका डी, वृंदावन में, ठीक है, जिसका जवाब डी आ रहा है बिल्कुल सही है, वृंदावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रृंगवेरपुर वर्तमान में कहाँ पर है? श्रृंगवेरपुर वर्तमान में कहाँ है? 73 का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर 73 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका सी, आपके ऑप्शन राइट आपका सी, आपके प्रयाग में, ठीक है, प्रयाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि ब्रह्मा सारणी किस स्थान का मूल नाम था? ब्रह्मा सारणी जो मूल नाम था वो किस स्थान का नाम था? 74 का जवाब दीजिए। चलिए 74 का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा आपके बरसाना का, ठीक है, बरसाना का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, बरसाना जहाँ की लठमाल हो रही आपकी आपकी कह सकते हैं प्रसिद्ध है। नेक्स्ट बताइए कि विंध्यवासिनी देवी का मंदिर प्रसिद्ध है जो आपका किस जनपद में है? विंध्यवासिनी देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस जनपद में है? 75 के जवाब दीजिए। चलिए 75 का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, मिर्जापुर में, ठीक है, मिर्जापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन जवाब दीजिए, श्रृंगी ऋषि का मंदिर किस जनपद में अवस्थित है? श्रृंगी ऋषि का मंदिर किस जनपद में अवस्थित है? 76 का सही जवाब बताइए। तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका सी, आपके फर्रुखाबाद में, ठीक है, फर्रुखाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्राचीन ब्रह्मावर्त तीर्थ वर्तमान में कहाँ स्थित है? ब्रह्मावर्त कहाँ पर है? एक आप, आपका क्वेश्चन रिपीटेड है, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा बिठूर में है, ठीक है, बिठूर में। थोड़ी स्पीड में रहिए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथ संप्रदाय का सिद्धपीठ गोला गोकर्णनाथ किस जनपद में है? ये नाथ संप्रदाय के हैं, सिद्धपीठ है आपका गोला गोकर्णनाथ किस जनपद में है?
अठहत्तर का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके लखीमपुर खीरी में, ठीक है, लखीमपुर खीरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैनियों का काशी किसे कहा जाता है? जैनियों का काशी किसे कहा जाता है? 79 का जवाब दीजिए। चलिए 79 का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाता है, आपके हस्तिनापुर को कहा जाता है, ठीक है, किसे कहते हैं? तो 79 का ऑप्शन राइट आपका डी है, हस्तिनापुर को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देवबंद किस जनपद में है? आपने देखा था देवबंद आंदोलन चला था, तो देवबंद किस जनपद में है? अस्सी के जवाब दीजिए। अस्सी के जवाब ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके सहारनपुर में, ठीक है, देवबंद कहाँ है? आपके सहारनपुर में। अगला है, शुक्रताल किस जनपद में अवस्थित है? शुक्रताल किस जनपद में अवस्थित? इक्यासी के जवाब दीजिए। तो भाई शुक्रताल आपके है मुजफ्फरनगर, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा मुजफ्फरनगर में। गोरखनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? बयासी जवाब दीजिए। गोरखनाथ मंदिर, गोरखनाथ मंदिर बयासी जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा गोरखपुर, ठीक है, गोरखपुर। जयचंद का किला जो आपका है कहाँ पर है? जयचंद का किला कहाँ पर है? तिरासी जवाब दीजिए। तिरासी का ऑप्शन राइट आपका बिल्कुल सही है, आपका सी हो जाएगा आपके कन्नौज में, ठीक है, कन्नौज। नेक्स्ट, पाटेश्वरी देवी का मंदिर जो आपका प्रसिद्ध मंदिर है कहाँ पर है? पाटेश्वरी देवी का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है? चौरासी का जवाब दीजिए यहाँ पर। चौरासी का ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा बलरामपुर में, ठीक है, कहाँ पर? आपके बलरामपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरु द्रोणाचार्य की जन्मस्थली बताइए। गुरु द्रोणाचार्य की जन्मस्थली कहाँ पर है? पचासी का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा कंपिल, ठीक है, कहाँ पर? कंपिल, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ पर है? रिपीटेड क्वेश्चन आपका है महापरिनिर्वाण, बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा कुशीनगर, सी नंबर कुशीनगर। अब आपको यहाँ पर सुमेलित करना है सत्तासी नंबर में, और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका शाह जी का मंदिर है कहाँ पर है? शाह जी का मंदिर ये आपका वृंदावन में है, ठीक है, इसका सेकंड हो जाएगा। हुलास खेड़ा जो आपका है ये आपका कहाँ पड़ता है? तो भाई हुलास खेड़ा आपके यहाँ पर लखनऊ हो जाएगा। राजघाट की बात करें तो राजघाट आपका जो है वो आपके वाराणसी में, और लाल दरवाज़ा आपके जो है वो आपके जौनपुर में है, ठीक है। इस प्रकार से सेकंड, थर्ड, फोर्थ और आपका फर्स्ट हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है अट्ठासी नंबर, अगर आपसे सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित करना है। यहाँ पर आपके कह सकते हैं कुछ आपके वो हैं, यहाँ पर जो आपका भीतरी है, ठीक है, भीतरी ये आपका पड़ता है आपके गाजीपुर में, ठीक है, गाजीपुर में इसका आपका थ्री हो जाएगा। लोलार्क कुंड जो आपके कह सकते हैं यह कहाँ पड़ता है आपके, ये आपके पड़ता है वाराणसी में पड़ता है।
मणिक पर्वत आपका ये पड़ता है आपके अयोध्या में पड़ता है और पंचमहल आपके फतेहपुर सीकरी में पड़ता है, ठीक है। इस प्रकार से जो आपका जवाब हो जाएगा थर्ड, फोर्थ और फर्स्ट और सेकंड हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महर्षि दधीची का आश्रम कहाँ है? चलिए जवाब दीजिए, महर्षि दधीच का आश्रम जो है कहाँ पर है? 89 का जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब है आपके सीतापुर के नैमिषारण्य, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रिख किस जनपद में अवस्थित है? मिश्रिख किस जनपद में अवस्थित है? नब्बे का जवाब हो जाएगा कौन सा? बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, मिश्रिख आपके सीतापुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान को पीलोसान कहा है गया है? किस स्थान को पीलोसान कहा गया है? इक्यानवे का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी अतरंजी खेड़ा, ठीक है, अतरंजी खेड़ा ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वृत्ताकार अग्निकुंड किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? वृत्ताकार अग्निकुंड किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? बानवे का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा आपके अतरंजी खेड़ा, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान का प्राचीन नाम अयाज अयाजसा अयाजसा था? किस स्थान का प्राचीन नाम अयाजसा था? तिरानवे का ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी आपके अयोध्या का, ठीक है, अयाजसा आपके अयोध्या का नाम था पुराना। नेक्स्ट, किस स्थल से उत्तरी काली ओपदार मृदभांड संस्कृत से लेकर गुप्त काल तक के साक्ष्य मिले हैं? तो ये देख सकते हैं, ये साक्ष्य आपके जो प्राप्त हुए हैं आपके उत्तरी काली ओपदान मृदभांड संस्कृत से लेकर गुप्त काल तक के ये मिले हैं। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके सी नंबर अयोध्या से। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी पांचाल की राजधानी थी, इसका जवाब दीजिए, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो उत्तरी पांचाल की राजधानी थी आपकी अहिछत्र, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मित्र उपाधि वाले राजाओं के सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? मित्र उपाधि वाले राजाओं के सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? छियानवे का जवाब दीजिए। चलिए छियानवे का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके अहिछत्र, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि गुप्त काल में मुस्लिम शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन था? गुप्त काल में मुस्लिम शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन, कौन था? सत्तानवे का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। यहाँ पर गुप्त काल की बात कह रहा है भाई, यहाँ पर अलीगढ़ अभी मत लगा देना, यहाँ पर गुप्त काल की बात है जो कि आपका आगरा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नौज की सर्वाधिक उन्नति किस शासक के समय हुई थी? कन्नौज की सर्वाधिक उन्नति किस शासक के समय हुई थी? अट्ठानवे का जवाब क्या हो जाएगा? तो अट्ठानवे का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी आपके हर्षवर्धन के समय में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नगर पर प्रभुत्व स्थापित करने हेतु त्रिपुट संघर्ष हुआ था? हमने आपको बताया था त्रिपुट या त्रिकुट संघर्ष जो आपका हुआ था वो किस स्थान को कह सकते हैं प्राप्ति कह सकते हैं प्रभुत्व के लिए हुआ था।
99 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका ये आपके कन्नौज के लिए, ठीक है, कन्नौज के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद गोरी के आक्रमण के समय कन्नौज का शासक कौन था? मोहम्मद गोरी के आक्रमण समय कन्नौज का शासक कौन था? हंड्रेड का जवाब दीजिए। तो यहाँ पर बिल्कुल सही है आपके जयचंद गढ़वाल आपके कन्नौज के शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपसे, दक्षिणी पांचाल की राजधानी थी, दक्षिणी पांचाल की राजधानी थी, एक सौ दो का जवाब दीजिए। तो एक सौ दो का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा डी नंबर आपका, ठीक है, डी नंबर आपका काम्पिल था, ठीक है, आपका ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर काम्पिल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि अशोक के आठवें बृहद शिलालेख में से किस स्थान का वर्णन है? अशोक के आठवें बृहद शिलालेख में जो वर्णन है किस स्थान का है? एक सौ तीन का जवाब दीजिए। चलिए एक सौ तीन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा आपकी कुशीनगर का, ठीक है, ये नंबर कुशीनगर का। अगला है, महाजनपद काल में कौशाम्बी किस जनपद की राजधानी थी? महाजनपद काल में कौशाम्बी किस महाजनपद की राजधानी थी? एक सौ चार का जवाब देना है। चलिए एक सौ चार का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा आपका यहाँ पर ए नंबर, सॉरी बी नंबर आपका वत्स, ठीक है, एक सौ चार का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा वत्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा स्थल उत्तरापथ व दक्षिण पथ का पड़ाव स्थल था? उत्तरापथ व दक्षिण पथ का पड़ाव स्थल था। एक सौ पाँच का जवाब दीजिए। एक सौ पाँच का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ये आपका है कौशाम्बी, ठीक है, कौशाम्बी। अगला है, कौन सा स्थल थेरपंथ का प्रमुख केंद्र था? थेरपंथ का प्रमुख केंद्र था। एक सौ छह का जवाब दीजिए। एक सौ छह का ऑप्शन राइट आपका ये आपका है थेरपंथ का प्रमुख केंद्र कौशाम्बी, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा कौशाम्बी। अगला है, किसके आक्रमण ने कौशाम्बी को विशेष क्षति पहुंचाई थी? किसके आक्रमण ने, किसके आक्रमण ने कौशाम्बी को विशेष क्षति पहुंचाई थी? एक सौ सात का जवाब दीजिए। चलिए एक सौ सात का ऑप्शन राइट जो आपका हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा ए नंबर आपके तोरणमल के आक्रमण के समय कौशाम्बी को विशेष क्षति पहुंच गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कहाँ की गई? एक सौ नौ का जवाब दीजिए। एक सौ नौ का ऑप्शन राइट, तो एक सौ नौ का ऑप्शन राइट हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर आपके कड़ा, ठीक है, कहाँ पर की गई? कड़ा की गई, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी के समय कड़ा का सूबेदार जो था कौन था? एक सौ दस का जवाब दीजिए। एक सौ दस का ऑप्शन राइट, ये आपके थे अलाउद्दीन खिलजी थे, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? एक सौ ग्यारह का जवाब दीजिए। शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? बिल्कुल सही है आपकी कलिंजर, ऑप्शन राइट आपका बी कलिंजर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंजर को किस मुगल बादशाह ने अपने अधीन कर लिया था? तो यहाँ पर आपकी कलिंजर को किस मुगल बादशाह ने अपने अधीन कर लिया था? एक सौ बारह का जवाब।
तो यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, अकबर ने कर लिया था। ठीक है, किसने? अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कालपी को दिल्ली सल्तनत काल का अंग बना लिया था? किसने कालपी को दिल्ली सल्तनत का अंग बना लिया था? 113 का जवाब दीजिए। ये है आपके ऑप्शन सी, आपके ऐबक ने किया था। ठीक है, ऐबक ने दिल्ली सल्तनत काल का अंग बना लिया था। 113 का ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कोयल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था? किसने कोयल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था? 114 का जवाब दीजिए। तो ये भी आपके थे ऐबक, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा।
कि कनक भवन किस जनपद में अवस्थित है? चलिए सेवन का जवाब दीजिए यहाँ पर सभी लोग। कनक भवन किस जनपद में है? वेरी गुड, ऑप्शन राइट आपको यहाँ पर सी हो जाएगा, फैजाबाद। ठीक है, फैजाबाद वर्तमान में जो कि अयोध्या हो गया है और अयोध्या में ही आपका कनक भवन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है कि राज्य में इको पर्यटन हेतु किस विभाग को अधिकृत किया गया है? राज्य में इको पर्यटन हेतु किस विभाग को अधिकृत किया गया है? तो इको पर्यटन हेतु जो आपका विभाग है, ये आपका कौन सा विभाग है? ऑप्शन राइट आठ का हो जाएगा डी, आपका वन विभाग। ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में अप्रवासी भारतीयों के लिए अपने पूर्वजों की तलाश संबंधी कौन सी योजना चलाई जा रही है? यह आपके अप्रवासी भारतीयों के लिए है जो कि अपने पूर्वजों की तलाश संबंधी योजना है। कौन सी योजना है? नाइन का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, डिस्कवर योर रूट्स योजना। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि प्राचीन कालीन अहिछत्र वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? दस का सही जवाब दीजिए। तो आपका अहिछत्र वर्तमान में कहाँ पर है? ऑप्शन राइट डी हो जाएगा, बरेली। डी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला है अतरंजी खेड़ा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? अतरंजी खेड़ा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? ग्यारह का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा, बिल्कुल सही है, बी आपको एटा हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट तो नहीं दिया है, ठीक है, लेकिन आपको लगभग एटा दे दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला दिया गया है कि महाजनपद काल में अयोध्या किस महाजनपद का भाग था? महाजनपद काल में अयोध्या किस महाजनपद का भाग था? बारह का जवाब क्या हो जाएगा?
तो यहाँ पर राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी कौशल। ठीक है, कहाँ का था? आपके कौशल, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। अगला है, कपिल वस्तु की पहचान उत्तर प्रदेश के किस जनपद से की गई है? जो कपिल वस्तु है इसकी पहचान उत्तर प्रदेश की किस जनपद से की गई है? तेरह का जवाब दीजिए। यहाँ पर रिपीटेड क्वेश्चन आपके हैं। देखिए जो हमारी सीरीज है उसमें लगभग क्वेश्चन आपके रिपीट हो जाएंगे जिससे रट जाएगा। तेरह का जवाब ऑप्शन राइट यहाँ पर बिल्कुल सही है, आपके ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर सिद्धार्थनगर। ठीक है, सिद्धार्थनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि लुम्बिनी उत्तर प्रदेश के किस जनपद के समीपस्थ है? लुम्बिनी उत्तर प्रदेश के किस जनपद के समीपस्थ है? आपको यहाँ पर समीपस्थ है। चौदह का जवाब, तो चौदह का जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका डी महाराजगंज। ठीक है, डी नंबर महाराजगंज। नेक्स्ट कर आपसे, संत मलूक दास की जन्मस्थली कहाँ स्थित है? संत मलूक दास की जन्मस्थली कहाँ पर स्थित है? पंद्रह का जवाब दीजिए। और पंद्रह का ऑप्शन राइट जो हो जाएगा यहाँ पर जवाब, चलिए हम ही बता देते हैं, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा कड़ा, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है, आज कड़ा किस जिले में स्थित है? क्वेश्चन आपका कल, कल भी आया था, रिपीट हुआ था, और हमने बताया था कि जब से आपकी इलाहाबाद से कौशाम्बी अलग हुआ तो आपके आ गया है कौशाम्बी में, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। अगला है कि घोषित राम विहार का निर्माण किस जनपद में करवाया गया है? घोषिता, घोषिता राम विहार का निर्माण किस जनपद में करवाया गया है? सत्रह का जवाब दीजिए यहाँ पर। सत्रह का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है सी, आपकी कौशाम्बी, ऑप्शन राइट आपका सी। अगला है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर का जन्म कहाँ हुआ था? जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभ जो है इनके जन्म कहाँ हुआ था? अठारह का ऑप्शन राइट सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अयोध्या हो जाएगा। ठीक है, ए नंबर अयोध्या। अगला है, कालपी किस जनपद में है? कालपी किस जनपद में है? कालपी किस जनपद में है? उन्नीस का जवाब दीजिए। तो आपके जालौन, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा जालौन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा आपसे, भीतर गांव का मंदिर किस जनपद में स्थित है? भीतर गांव का मंदिर किस जनपद में है? बीस का जवाब दीजिए। चलिए बीस का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट ए हो जाएगा आपका कानपुर, बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा आपका कानपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, शाकुंभरी देवी का मंदिर किस जनपद में है? शाकुंभरी देवी का मंदिर किस जनपद में है? इक्कीस का ऑप्शन राइट।
चलिए इक्कीस का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही है, शाकंभरी देवी आपके सहारनपुर। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मगहर किस जनपद में अवस्थित है? मगहर किस जनपद में अवस्थित है? फटाफट आंसर दीजिए। बाईस का जवाब ऑप्शन राइट बी हो जाएगा आपके संत कबीर नगर। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा संत कबीर नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भृगु मंदिर है? उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भृगु मंदिर है? तेईस का सही जवाब दीजिए। चलिए तेईस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट ए हो जाएगा आपके बलिया में। कहाँ पर है? बलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसका प्राचीन नाम ब्रह्मावर्त तीर्थ है? किसका प्राचीन नाम ब्रह्मावर्त तीर्थ है? चलिए चौबीस का जवाब दीजिए। और चौबीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका सी, आपके बिठूर का जो प्राचीन नाम था वो आपका ब्रह्मावर्त था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मैत्रेय परियोजना किस जनपद में चलाई जा रही है? मैत्रेय परियोजना किस जनपद में चलाई जा रही है? पच्चीस का जवाब दीजिए। चलिए तो पच्चीस का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा आपके कुशीनगर। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा कुशीनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गढ़मुक्तेश्वर का मेला किस जनपद में लगता है? गढ़मुक्तेश्वर का मेला किस जनपद में लगता है? छब्बीस का जवाब दीजिए। चलिए तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका सी, आपके हापुड़ में। ठीक है, कहाँ पर? हापुड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वराह भगवान का ऐतिहासिक मंदिर कहाँ स्थित है? वराह भगवान का ऐतिहासिक मंदिर कहाँ पर है? जवाब दीजिए सत्ताईस का। चलिए सत्ताईस के जवाब आ रहे हैं, शुरू हो गए हैं। और ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सोरो, जो कि आपका एटा सोरो है। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा सोरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोस्वामी तुलसीदास का जन्म, गोस्वामी तुलसीदास का जन्म राज्य के किस जनपद में हुआ था? अट्ठाईस का जवाब दीजिए। अट्ठाईस का जवाब यहाँ पर बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा बांदा। ठीक है, देखो बांदा है, लेकिन आपको पता है कि करवी स्टेशन के पास आपका चित्रकूट राजापुर ग्राम है, वहाँ पर हुआ था, जो कि आप कह सकते हैं आपके बांदा जनपद पड़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संकिसा वर्तमान में किस जनपद में है? संकिसा वर्तमान में किस जनपद में है, जो कि ऐतिहासिक तथा धार्मिक स्थल एवं प्रमुख नगर भी है? चलिए उनतीस का जवाब ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा आपके डी नंबर फर्रुखाबाद। ठीक है, यहाँ पर आपके गौतम बुद्ध से रिलेटेड आपके कह सकते हैं यहाँ पर एक मठ भी है। ठीक है, चलिए अगला है, सूफी संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर है? सूफी संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर है? तीस का जवाब दीजिए।
तो शेख सलीम चिश्ती का जो दरगाह है वो आपके ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, आपके आगरा में है। कहाँ पर है? सूफी संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा पूछा है तो मकबरा आपके कहाँ पर है? आपके ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, आपके आगरा। ठीक है, देखिए यहाँ पर कह सकते हैं कि आगरा जो है, आगरा के पास ही आपका है फतेहपुर सीकरी, है ना। तो ऑप्शन के अनुसार आपको यहाँ पर सही करना होगा। ठीक है, तो जवाब हो जाएगा आपको यहाँ पर कौन सा, आपका सी हो जाएगा आगरा। वैसे आपका है क्या, फतेहपुर सीकरी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि पद्मावती सती मंदिर किस जनपद में है? पद्मावती सती मंदिर किस जनपद में है? इकतीस का जवाब दीजिए। चलिए इकतीस का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, आपके कन्नौज में है। कहाँ पर है? कन्नौज। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋषियों की तपोस्थली जो कि नैमिषारण्य कहाँ पर है? नैमिषारण्य कहाँ पर है? बत्तीस का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बत्तीस का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, आपके सीतापुर। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा सीतापुर। नेक्स्ट कर आपसे, एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? तैंतीस के जवाब दीजिए यहाँ पर। और तैंतीस का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, आगरा हो जाएगा, A number. Next question, Dayal Bagh कहाँ स्थित है? चलिए दयाल बाग कहाँ पर है, आपको जवाब देना है चौंतीस का जवाब, दयाल बाग। तो दयाल बाग आपके है ऑप्शन राइट आपके सी, आपके आगरा में ही है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है, अक्षय वृक्ष उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? अक्षय वृक्ष उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? पैंतीस का जवाब क्या हो जाएगा भाई? चलिए यहाँ पर पैंतीस का जवाब ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, आपके इलाहाबाद। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, इलाहाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैयद सलार व मसूद गाजी की दरगाह कहाँ पर है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो सैयद सलार व मसूद गाजी की जो दरगाह है कहाँ पर है? छत्तीस के जवाब। तो आपको पता है सैयद सलार मेला भी लगता है वहाँ पर आपके बहराइच में। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, बहराइच। नेक्स्ट क्वेश्चन कि तुलसी मानस मंदिर कहाँ है? तुलसी मानस मंदिर कहाँ पर है? सैंतीस का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर सी नंबर आपके वाराणसी। ठीक है, वाराणसी। देखिए हम थोड़ी स्पीड में इसलिए हैं क्योंकि क्वेश्चन कुछ आ रहे होंगे आपको, कुछ नहीं आ रहे होंगे, तो आप लोग बस यहाँ पर पढ़ते चलिए, अगर आ रहा है तो जवाब देते चलिए। चलिए, निर्वाण महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? निर्वाण महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? अड़तीस के जवाब दीजिए। वेरी गुड, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा कुशीनगर में, क्योंकि आपके कह सकते गौतम बुद्ध को कुशीनगर में ही निर्वाण प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोहगौरा किस जनपद में स्थित है? सोहगौरा किस जनपद में स्थित है? उनतालीस जवाब दीजिए।
चलिए उनतालीस का सही जवाब हो जाएगा सी नंबर आपके गोरखपुर में, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, लखनऊ का प्राचीन नाम क्या था? लखनऊ का प्राचीन नाम क्या था? चालीस का जवाब दीजिए। चलिए लखनऊ का प्राचीन नाम था, ऑप्शन राइट यहाँ पर ये हो जाएगा लक्ष्मणपुरी। ठीक है, क्या था? लक्ष्मणपुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर जो कि पार्श्वनाथ का उत्तर प्रदेश के किस जनपद में आ, हुआ था? अर्थात कह सकते हैं यहाँ पर जन्म की बात कर रहा है, तो पार्श्वनाथ उत्तर प्रदेश के किस जनपद में थे या कह सकते हैं संबंधित हैं। इकतालीस का ऑप्शन राइट आपके काशी। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा काशी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिकंदरा किस जिले में अवस्थित है? सिकंदरा जो कि आपके अकबर की समाधि वहीं पर है, ठीक है ना। तो सिकंदरा किस जिले में स्थित है? बयालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, आपके आगरा में है। ठीक है, कहाँ पर है? आगरा। चलिए समाधि मतलब कह सकते हैं, सॉरी समाधि नहीं कह सकते हैं, कह सकते हैं उनका मकबरा है। ठीक है, चलिए अगला है, हुलास किस जनपद में स्थित है? हुलास किस जनपद में स्थित है? तैंतालीस जवाब दीजिए। तो हुलास आपका है आपके ऑप्शन राइट ए आपके सहारनपुर। कहाँ पर है? सहारनपुर, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। अगला है, कौन सा नगर भगवान बुद्ध का प्रिय नगर था? चलिए कौन सा नगर भगवान बुद्ध का प्रिय नगर था यहाँ पर बताना है। चवालीस का जवाब, तो याद रखिए चवालीस का जवाब हो जाएगा डी श्रावस्ती। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने सर्वाधिक आपके उपदेश भी दिए हैं। अगला है, बिहारी जी का मंदिर कहाँ है? बिहारी जी का मंदिर कहाँ पर है? पैंतालीस जवाब दीजिए। चलिए पैंतालीस सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका सी आपके वृंदावन में है। कहाँ पर है? वृंदावन, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है, धम्मेक स्तूप कहाँ पर है? चलिए छियालीस जवाब दीजिए, धम्मेक स्तूप कहाँ पर है? चलिए ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर बी आपके सारनाथ, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंजर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? कलिंजर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? सैंतालीस जवाब दीजिए। चलिए सैंतालीस जवाब आ रहा है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा आपका बांदा। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका ए बांदा हो जाएगा। Next question, repeated question, Uttar Pradesh के किस जनपद को सिराज हिंद कहा जाता है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो उत्तर प्रदेश के किस जनपद को सिराज हिंद कहा जाता है? अड़तालीस का सही जवाब, अड़तालीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका डी आपके जौनपुर कहा जाता है। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा जौनपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर है? शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर है? देखो क्वेश्चन वही आ गया फिर से, लेकिन कह सकते हैं पहले घुमाया गया था लेकिन अब वास्तविकता आ चुका है। फतेहपुर सीकरी, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। चलिए द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ पर है? द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ पर है? पचास का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर द्वारिकाधीश मंदिर है, ऑप्शन राइट। पचास का सी हो जाएगा आपकी मथुरा में है, ठीक है, मथुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई थी? आप सबको पता होगा कि जौना खां, जौना खां का जो कह सकते हैं जाना जाता था किस नाम से, तो आपके बी ऑप्शन मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा स्थल विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल नहीं है? तिरपन का जवाब दीजिए। कौन सा विश्व धरोहर स्थल में आपकी सूची में नहीं शामिल है? यह है आपका अकबर का मकबरा, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, अकबर का मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है, चौवन का जवाब देना है। यहाँ पर वृंदावन मंदिर आपके मथुरा में है, जेके मंदिर आपकी कानपुर में है, तो यही आपका गलत हो जाएगा। जेके मंदिर आपके कानपुर में है, विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवी पाटन मंदिर आपके तुलसीपुर में है, ठीक है ना। तो आपका जेके मंदिर आपके कानपुर में है, ना कि लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर किसे कहते हैं? उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कौन सा है? पचपन का जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही है, पचपन का जवाब ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, इसे बोलते हैं वाराणसी को, ठीक है, वाराणसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था। अभी क्वेश्चन आपका आया था इसी से। वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था, यह है आपका ऑप्शन राइट। यहाँ पर सही बताइए, सभी लोग बताइए। चलिए बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका डी नंबर नैमिषारण्य, ठीक है, सीतापुर नैमिषारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, उदयन वासवदत्ता की कथा संबंधित है, यह आपके कहाँ से संबंधित है? उदयन वासवदत्ता की कथा संबंधित है, आपके कहाँ से संबंधित है? जवाब दीजिए सत्तावन का। चलिए सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा आपके कौशाम्बी से, option B Kaushambi. Next question, Kaushambi स्थित प्रभासगिरी स्थल का संबंध है, किससे संबंधित है? चलिए तो प्रभासगिरी जो स्थल का संबंध है ये आपके ऑप्शन राइट आपके बी आपके जैन से है, ठीक है, क्वेश्चन आपका ये रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहित महित का संबंध किस जनपद से है? सहित महित का संबंध किस जनपद से है? फिफ्टी नाइन का जवाब दीजिए। चलिए बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका डी आपके श्रावस्ती से। कहाँ से है? आपके श्रावस्ती से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध परिपथ का भाग नहीं है? बौद्ध परिपथ का भाग नहीं है, साठ का जवाब दीजिए।
तो देखिए यहाँ पर कपिलवस्तु, कुशीनगर, श्रावस्ती। हमने बताया था कि जो संकिसा है फर्रुखाबाद में, ठीक है, कहा जाता है कि जो गौतम बुद्ध हैं यहाँ पर अपनी माँ से आखिरी बार मिले थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि ये तो आपके मुख्य स्थान हैं, लेकिन जब ऑप्शन में आ जाता है तो ऑप्शन में किसको सही करेंगे? सी नंबर संकिसा को सही करेंगे। समझ में आ गया। चलिए अगला है, महोदया किसका प्राचीन नाम है? महोदया किसका प्राचीन नाम है? इकसठ का जवाब दीजिए। तो इकसठ का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, आपके कन्नौज का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेगम मसरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था, ये आपका कौन सा चर्च है? बासठ का जवाब दीजिए। तो बासठ का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा, बिल्कुल सही है, सरधना, ठीक है, सरधना चर्च है, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, हमने आंसर की आपको दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर चलते हैं हम लोग, एक नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।